Hey what's up guys, this is Sanjeev and welcome back to again my YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे Loan एप्लीकेशन के नाम बताने जा रहा हूं जिन एप्लीकेशन की मदद से गाइस आप ले सकते हो सिर्फ अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड की मदद से अच्छा खासा Loan. जी हाँ दोस्तों, ना ही कोई बैंक स्टेटमेंट देना है, ना ही कोई सैलरी स्लिप देना है। अगर आपको अपने सिर्फ आधार कार्ड पैन कार्ड पे Loan चाहिए तो इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखना। स्टेप बाय स्टेप मैं आपको प्ले स्टोर में ले जाके पूरा दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो गाइज अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, क्योंकि गाइज आपका भाई आप सभी लोगों के लिए ऐसी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाता रहता है। और गाइज मैं आपको बता दूं, Loan लेने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना। अगर आप टाइम पे Loan का रिपेमेंट कर सकते हो, Loan का ईएमआई भर सकते हो, तभी Loan के लिए अप्लाई करना, अदरवाइज आप बिल्कुल भी Loan के लिए अप्लाई मत करना। और गाइज सही में कोई इमरजेंसी होगा तभी Loan के लिए अप्लाई करना, अदरवाइज आप बिल्कुल भी Loan के लिए अप्लाई मत करना। गाइज मैं आपको बता दूं, इन दोनों Loan एप्लीकेशन में से एक एप्लीकेशन आपको क्रेडिट लिमिट देता है, मतलब उस पैसे को आप कहीं भी ऑनलाइन खर्च कर सकते हो, और एक एप्लीकेशन आपके सीधे बैंक अकाउंट में जो भी Loan का पैसा है वो दे देता है, ठीक है, डिसबर्स कर देता है, ठीक है। तो दो एप्लीकेशन के बारे में जानेंगे, तो गाइस वीडियो में पूरा बने रहिएगा, बहुत ही मजेदार वीडियो होने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको तीन ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताना चाहूंगा जिन एप्लीकेशन के मदद से आप महीनों के हजारों रुपए कमा सकते हो। मैं खुद कमाता हूँ खाली रेफर कर करके, बिना एक रुपया लगाए, बिना एक रुपया इन्वेस्ट किए। इनमें से पहला एप्लीकेशन है ग्रो, जिसका लिंक आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यही है वो एप्लीकेशन, इसका इंटरफेस है ग्रो का, ठीक है। दो हज़ार तीन सौ रुपये मेरी कुछ दिन की इनकम है और गाइज मैं यहाँ से लाख रुपए से भी ऊपर कमा चुका हूँ इस एप्लीकेशन की मदद से। यहाँ ऑल ट्रांजेक्शन पे करेंगे तो invite reward, invite reward, invite reward, invite reward, invite reward कर करके मुझे सौ सौ रुपये, सौ सौ रुपये देख लीजिए कितना सारा मिला है, ठीक है। आप अगर मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से ये एप्लीकेशन अभी डाउनलोड करते हो, केवाईसी कंप्लीट करते हो, आधार कार्ड पैन कार्ड डालना, ई साइन करना, पाँच से दस मिनट में आपका केवाईसी कंप्लीट हो जाता है बैंक डिटेल्स वगैरह डालने के बाद। उसके बाद चौबीस घंटे के अंदर अंदर आपका ग्रो अकाउंट एक्टिवेट होता है। जैसे ही एक्टिवेट होता है आपको सौ रुपये मिलेंगे आपके ग्रो वॉलेट में, और इजीली आप विड्रॉल पे जाके यहाँ पे अपना पैसा डाल के, अमाउंट डाल के आप उसको अपने बैंक में ट्रांसफर भी कर सकते हो। तो अगर आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से ये एप्लीकेशन डाउनलोड करके केवाईसी कंप्लीट करते हो तो आपको सौ रुपये मिलेंगे। फिर आप किसी को भी रेफर करोगे तो उसको भी सौ रुपये मिलेगा, आपको भी सौ रुपये मिलेगा, बिना एक रुपये लगाए, बिना एक रुपये इन्वेस्ट किए, और आप दोनों लोग इस पैसे को ईजिली अपने बैंक में भी ट्रांसफर कर सकते हो। तो यही है ग्रो एप्लीकेशन गाइस। आप यहाँ से एक महीने में एक लाख रुपए तक कमा सकते हो, मतलब हर महीने एक लाख रुपए आप खाली इस एप्लीकेशन को रेफर कर करके कमा सकते हो। और इस एप्लीकेशन की खासियत यह है कि आप जिसको रेफर कर रहे हो उसको भी सौ रुपये मिल रहा है, आपको भी सौ रुपये मिल रहा है, और आप दोनों लोग इस सौ रुपये को अपने बैंक में भी ट्रांसफर कर सकते हो। इसलिए कोई भी डाउनलोड करके केवाईसी कंप्लीट कर लेगा। बहुत ही सेफ एंड सिक्योर एप्लीकेशन है, शेयर मार्केट की एप्लीकेशन है ये तीनों। आप इन एप्लीकेशन की मदद से स्टॉक खरीद सकते हो, म्यूचुअल फंड वगैरह में पैसा लगा सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको नॉलेज हो तो शेयर में पैसा लगाना, अदरवाइज आप खाली रेफर करो तीनों एप्लीकेशन को। तो पहला तो ग्रो है। सो गाइज ये हो गया हमारा ग्रो एप्लीकेशन। इसके बाद जो हमारा दूसरा एप्लीकेशन है जिसको आप रेफर करके पैसा कमा सकते हो उसका नाम है अपस्टॉक। उसका भी लिंक आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। गाइज मैं आपको बता दूं, अपस्टॉक एप्लीकेशन सबसे ज्यादा पैसा देता है रेफर करने पे बारह सौ रुपए, ठीक है। कभी एक हजार, कभी पांच सौ, कभी तीन सौ, कभी बारह सौ, कभी छह सौ, ऐसे करके देता रहता है। अभी पर रेफर आपको अपस्टॉक बारह सौ रुपए दे रहा है। आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से डाउनलोड करोगे, केवाईसी कंप्लीट करोगे सेम ग्रो की तरह, उसके बाद गाइज एक से दो दिन में आपका अपस्टॉक अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा। जैसे ही एक्टिवेट होगा आप किसी को भी रेफर करोगे पर रेफर बारह सौ रुपये मिलेगा, बिना एक रुपया लगाए, बिना एक रुपया इन्वेस्ट किए। गाइज मैं आपको बता दूं जैसा जैसा ऑफर चलता रहता है वैसे वैसे अपस्टॉक में भी पैसा बदलता रहता है, कभी कम कभी ज़्यादा होता रहता है। अभी पर रेफर बारह सौ रुपये दे रहा है, तो आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से अपस्टॉक डाउनलोड कर सकते हो। और चार लोग को भी, अगर पांच लोग को भी दिन भर में पकड़ के रेफर कर दिए तो बारह सौ रुपये के हिसाब से सोच लो आप कितना पैसा कमा लोगे अपस्टॉक एप्लीकेशन की मदद से, और सारा पैसा आप अपने बैंक में भी ट्रांसफर कर सकते हो, ठीक है। एक और एप्लीकेशन है हमारा आखिरी एप्लीकेशन जिससे आप पैसा कमा सकते हो रेफर कर करके, उसका नाम है I C I C I direct dot com. उसका भी लिंक आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। I C I C I direct dot com application भी आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से डाउनलोड कर सकते हो, केवाईसी कंप्लीट कर सकते हो। फिर आप किसी को भी रेफर करते हो उसका भी केवाईसी कंप्लीट कराते हो तो आपको ढाई सौ रुपये मिलता है पर रेफर, ठीक है, सीधे आपके बैंक अकाउंट में। तो गाइज याद रखना ये तीनों application Upstox, Groww, I C I C I direct dot com, तीनों का लिंक है मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तीनों को डाउनलोड करो, केवाईसी कंप्लीट करो। जैसे ही आपका एक से दो दिन में ये तीनों एप्लीकेशन एक्टिवेट होता है, आप किसी को भी रेफर करो उसका भी केवाईसी कंप्लीट कराओ। आप खाली रेफर कर करके महीनों के हजारों रुपए कमा सकते हो, आपको Loan लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बाकी आपकी मर्जी है गाइस। तीनों एप्लीकेशन का लिंक है मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ Loan एप्लीकेशन के बारे में। सो गाइस आज के इस वीडियो में जो मैं सबसे पहले एप्लीकेशन का रिव्यू करने वाला हूँ उसका नाम है सिंपल पे लेटर, ठीक है दोस्तों, सिंपल पे लेटर। और इस एप्लीकेशन से मुझे खुद लिमिट मिला है, ठीक है। इस एप्लीकेशन की रेटिंग की बात करें तो 4.4 की है और 1 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। 4.4 की रेटिंग है इस एप्लीकेशन की, 1 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। आप सी ऑल रिव्यूज करके रिव्यूज वगैरह देख सकते हो, रेटिंग वगैरह देख सकते हो, देन आप Loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। गाइज मैं आपको बता दूं, अगर आप 15 दिन का इस एप्लीकेशन में समय मिलता है, अगर आप 15 दिन में वो जो भी आपको लिमिट मिला रहेगा उसको अगर आप यूज करते हो, ठीक है, और 15 दिन के अंदर अंदर 15 दिन होने से पहले पहले गाइज अगर आप उसको पेमेंट कर देते हो तो कोई भी एक रुपया इंटरेस्ट नहीं लगता है, ठीक है। इंटरेस्ट फ्री यहाँ पे आपको एक क्रेडिट लिमिट देखने के लिए मिल जाता है। कुछ भी आप ऑनलाइन सामान खरीद सकते हो, ठीक है, ये जो आपको लिमिट मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे गाइज पूरा आप पढ़ लेना, ठीक है, पूरा इसका अबाउट सेक्शन पढ़ लेना, सब कुछ आप पढ़ लेना, उसके बाद ही Loan के लिए अप्लाई करना। वैसे तो ये एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है तो सारे बड़े सिटीज़ में तो आपको क्रेडिट लिमिट या फिर Loan वगैरह तो देगी ही, बट एक बार आप चेक कर लेना कि आपके सिटी में ये एप्लीकेशन Loan देती है कि नहीं देती है, ठीक है। यहाँ पे पे लेटर की सर्विस आपको मिल जाती है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो सिंपल एप्लीकेशन है। अब हम इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं और आपको दिखाते हैं कि हमें कितने का लिमिट मिला है, ठीक है। तो गाइज ये एप्लीकेशन हमारा ओपन हो गया हमको। सो गाइज यहाँ आप देख सकते हो तीन हज़ार पाँच सौ रुपये का हमें लिमिट मिला है और ड्यू डेट है पाँच जनवरी, ठीक है। पाँच जनवरी को मेरा ड्यू डेट आएगा और मुझे ये पैसा पे करना पड़ेगा, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि मैं इस एप्लीकेशन का लिमिट जो मुझे मिला है वो मैं खर्च नहीं किया हूँ, मैं खर्च करके दोबारा पे कर दिया हूँ, ठीक है। मतलब मैं Loan जो भी लिया था लिमिट का वो चुका दिया हूँ, तो मेरा फिर से यहाँ पैंतीस सौ का टोटल लिमिट शो कर रहा है। यहाँ देख लीजिए नौ सौ रुपये मैं यहाँ पे पेड किया हूँ, ठीक है। मतलब मैं नौ सौ रुपये का खाना खाया था जोमेटो, देख लीजिए यहाँ से एक सौ छत्तीस रुपये का एक बार, वन फिफ्टी एट रुपये का एक बार, तो ऐसे कर करके चार पाँच बार मैंने जोमेटो से खाना मंगाया था अपने क्रेडिट लिमिट को यूज़ करके, ठीक है। लेकिन मैं टाइम से पहले पेमेंट कर दिया तो फिर से मेरा पैंतीस सौ हो गया है। अब मैं इसको ज़्यादा यूज़ नहीं करता हूँ।
बट गाइज आप खाना वगैरह मंगा सकते हो, जियो मार्ट, वन एम जी, ये जितना भी ऑनलाइन यहाँ पे आपको दिख रहा है ये सारे एप्लीकेशंस पे आप कुछ भी जो भी सामान इस एप्लीकेशन में है सब कुछ खरीद सकते हो, कुछ भी मंगा सकते हो बिना इंटरेस्ट का, अगर आप पंद्रह दिन में पैसा चुका दिए तो। ऑनलाइन ही बस आप इस क्रेडिट लिमिट का इस्तेमाल कर पाओगे, ऑफलाइन नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो गाइज यही था एप्लीकेशन जिसका नाम था गाइज यहाँ पे सिंपल। सिंपल एप्लीकेशन में आपको लिमिट मिल जाता है, मुझे पैंतीस सौ का लिमिट मिला है। और यहाँ पे कोई आधार कार्ड पैन कार्ड आपको अपलोड नहीं करना है, सिर्फ आपके आधार कार्ड से आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए, वो नंबर डालना और आपका लिमिट शो हो जाएगा। और कोशिश करना कि जो आपके बैंक अकाउंट में मोबाइल नंबर है वही डालो। गाइज मुझसे ये एप्लीकेशन कोई आधार कार्ड पैन कार्ड नहीं मांगा, बस मेरे आधार कार्ड में जो नंबर रजिस्टर्ड है मैं वही मोबाइल नंबर डाला था और सेम वही मोबाइल नंबर मेरे बैंक में भी रजिस्टर्ड है, मैं वही डाला था, मेरा पैंतीस सौ का लिमिट शो हो गया। आपका भी जो बैंक में मोबाइल नंबर हो और जो आपके आधार कार्ड से रजिस्टर्ड हो वही डालना, देखना आपको भी लिमिट शो हो जाएगा, ठीक है। कोई यहाँ पे Aadhaar card PAN card upload नहीं करना है, सिर्फ आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना चाहिए आपके आधार कार्ड से, ठीक है। और बैंक में वही मोबाइल नंबर होना चाहिए, ठीक है। हो सकता है ये बैंक का ट्रांजेक्शन देख के ही देता हो आपको लिमिट, ठीक है। तो पहला एप्लीकेशन था सिंपल। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे एप्लीकेशन के बारे में। सो गाइस जो हमारा दूसरा एप्लीकेशन है इसका नाम है नावी, ठीक है दोस्तों। नावी इस Loan एप्लीकेशन का नाम है, 3.9 की रेटिंग है, 10 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। 3.9 की रेटिंग है, 10 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। गाइस आप सी ऑल रिव्यूज करके रिव्यूज वगैरह पढ़ सकते हो, रेटिंग वगैरह देख सकते हो, देन आप Loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। चलिए दोस्तों अब हम इस एप्लीकेशन के अबाउट सेक्शन में चलते हैं। तो गाइज ये एप्लीकेशन मैं आपको बता दूं गाइज यहाँ से हम शुरू करेंगे तो ये एप्लीकेशन आपको दस हज़ार से लेके पाँच लाख रुपए तक का Loan देता है, सिर्फ आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड से, ठीक है। दस हज़ार से लेके पाँच लाख रुपए तक का Loan आप यहाँ पे देख सकते हो। और ये एप्लीकेशन ज़्यादातर बड़ा ही Loan देता है, ठीक है। ज़्यादातर ये एप्लीकेशन आपको छोटा Loan नहीं देगा, बड़ा ही Loan देता है, ठीक है। सो गाइस दस हज़ार से लेके पाँच लाख रुपए तक का Loan आप इस एप्लीकेशन से ले सकते हो सिर्फ अपने आधार कार्ड और पैन कार्ड की मदद से। इंटरेस्ट रेट की बात करें तो बारह परसेंट से लेकर छत्तीस परसेंट पर एनम का है। टेन्योर की बात करें तो तीन महीने से लेकर साठ महीने तक का है। प्रोसेसिंग फीस की बात करें तो टू पॉइंट फाइव परसेंट से लेकर छह परसेंट का है, ठीक है। यहाँ पे गाइस थोड़ा सा और नीचे चलेंगे तो ये एप्लीकेशन एग्जांपल देके भी समझा है कि अगर आप पचास हज़ार का Loan लेते हो तो बारह महीने के लिए मिलता है, इंटरेस्ट रेट आपका बारह परसेंट का रहता है, ठीक है। ई एम आई आपका चार हज़ार छः सौ अस्सी रुपये आएगा, टोटल रिपेमेंट इतना करना है, ये सब कुछ आप देख लेना। इतना इंटरेस्ट आएगा, इतना जी एस टी है, इतना प्रोसेसिंग फीस है, इतना डिसबर्सल अमाउंट है, सब कुछ इन्होंने एग्जाम्पल देके समझाया है, आप देख सकते हो, ठीक है। थोड़ा और नीचे चलेंगे तो गाइज यहाँ पे वैसे तो ये NBFC registered application है तो सारे बड़े सिटीज़ में तो Loan देती होगी, बट गाइज यहाँ पे लिखा भी हुआ है किस किस सिटीज़ में ये Loan देती है, ठीक है। बेंगलुरु है, दिल्ली है, हैदराबाद है, चेन्नई है, ठीक है। बाकी आप सब पढ़ लेना, ठीक है। बाकी गाइज यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे चलेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो इनका मेल वगैरह दिया है, कोई भी दिक्कत हो कांटेक्ट कर सकते हो। सिर्फ आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड होना चाहिए, ठीक है, और आपको इस एप्लीकेशन से पाँच लाख रुपए तक का Loan मिल जाएगा। अब स्टार्टिंग में आपको पाँच लाख का Loan नहीं मिल जाएगा, लेकिन जैसे जैसे आप छोटा मोटा Loan लोगे बीस हज़ार, तीस हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार, और उस Loan का टाइम टू टाइम EMI भरते रहोगे तो आपको पाँच लाख रुपये तक का Loan ये एप्लीकेशन दे देती है, ऐसा ये दावा करती है। सिर्फ आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड की मदद से। सिविल स्कोर आपका सही होना चाहिए तभी आपको Loan देगी, क्योंकि एनबीएफसी एप्लीकेशन है और काफ़ी रेपुटेटेड एप्लीकेशन है, ठीक है, बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। नावी का आप हर जगह ऐड देखते होगे, ठीक है। तो गाइज यही था एप्लीकेशन, इसका नाम था नावी, ये हमारी दूसरी एप्लीकेशन थी, ठीक है। सो गाइज जो आज के इस वीडियो में मैं दोनों Loan एप्लीकेशन के बारे में बताया हूं, अगर आपको दोनों एप्लीकेशन से Loan मिलने में कोई भी दिक्कत हो तो मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा True Balance एप्लीकेशन का। जी हाँ दोस्तों, True Balance एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा। True Balance एप्लीकेशन सिर्फ आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड की मदद से आपको लेवल अप Loan दे देता है, वो भी मिनटों में। और थोड़ा बहुत अगर आपका सिबिल कम है, सिबिल खराब है, फिर भी आपको True Balance एप्लीकेशन मिनटों में लेवल अप Loan दे देता है। तो गाइज मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से True Balance एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हो और मिनटों में लेवल अप Loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। True Balance एप्लीकेशन में दो तरह के Loan होते हैं, एक लेवल अप Loan, एक कैश Loan। कैश Loan मत लेना, अगर कैश Loan लेने जाओगे तो हो सकता है वहाँ पे आपको बैंक स्टेटमेंट देना पड़े, क्योंकि गाइज वहाँ पे आपको स्टार्टिंग में ही ज़्यादा Loan ऑफर किया जाता है। लेकिन गाइज वहाँ पे आपसे बैंक स्टेटमेंट हो सकता है मांगा जाए। लेकिन दोस्तों लेवल अप Loan के लिए जाओगे तो कोई बैंक स्टेटमेंट नहीं देना है, कोई सैलरी स्लिप नहीं देना है, सिर्फ आपके आधार कार्ड और पैन कार्ड की मदद से True Balance एप्लीकेशन आपको मिनटों में लेवल अप Loan दे देता है। हालांकि स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत कम आपको लेवल अप Loan देगा, लेकिन जैसे जैसे आप Loan का रिपेमेंट करते जाओगे, टोटल ग्यारह लेवल है और आप एक लाख रुपए तक का लेवल अप Loan ले सकते हो True Balance एप्लीकेशन से। हाँ, थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है, बट आपको मिनटों में Loan दे देता है और अच्छा खासा टेन्योर भी बनाता है। अगर आप True Balance एप्लीकेशन से तीन चार हज़ार का भी Loan लेते हो लेवल अप Loan, तो गाइज आपको दो तीन महीने का टेन्योर देखने के लिए मिल जाता है, ठीक है। तो गाइज यही था, ठीक है, Loan एप्लीकेशन के बारे में यही था, ठीक है। बाकी गाइज डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा अपस्टॉक ग्रो का और I C I C I direct dot com का। तीनों एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, ठीक है। मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए गए लिंक से रेफर करो, इतना पैसा कमा लोगे कि Loan लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लिटरली गाइज मैं कमा रहा हूं इसलिए मैं आपको भी रिकमेंड कर रहा हूं, बाकी आपकी मर्जी है। Loan एप्लीकेशन भी बता दिया, पैसा कैसे कमाना है वो भी बता दिया। तो गाइज यही था आज के इस वीडियो में। चलिए मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।